जय हिंद दोस्तों, अगर आप एक अपना नया PAN Card बनवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम PAN Card से जुड़े बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जिसमें हम जानेंगे कि अगर आप एक नया PAN Card बनवाना चाहते हैं तो इसके लिए क्या-क्या Documents आपको चाहिए होंगे, इसकी फीस कितनी लगती है, नया PAN Card आपके घर तक कितने दिनों में आता है और इसकी age limit क्या है। साथ ही कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो कि आपको ज़रूर जानने चाहिए, जैसे क्या हम मल्टीपल यानी कि एक से ज़्यादा पैन कार्ड्स यूज़ कर सकते हैं, हम PAN Card को अप्लाई ऑफलाइन या ऑनलाइन किस तरीके से कर सकते हैं, क्या कोई फॉरेनर हमारे देश में आकर PAN Card बनवा सकता है। ये सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों बात करें सबसे पहले हम Documents की कि नए पैन, PAN Card के लिए हमको क्या-क्या Documents चाहिए होते हैं। तो इसमें तीन कैटेगरी होती है Documents की, जिसमें सबसे पहला होता है आइडेंटिटी प्रूफ, यानी कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंट जो आपकी पहचान को बताता हो, जिसमें आपकी फोटोग्राफ, आपका नाम, ये सारी चीजें हों। दूसरा होता है एड्रेस प्रूफ, जिसमें आप जिस एड्रेस पर रह रहे हैं वो उसकी वेरिफिकेशन करता हो। तीसरा होता है डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, यानी कि जो आपकी जन्म तिथि है वो उस कह सकते हैं डॉक्यूमेंट के अंदर लिस्टेड हो। तो ये जो तीन आइडेंटिटी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ और डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, इनके लिए मैं कुछ Documents आपको बता रहा हूं। जैसे सबसे पहले नंबर पर आता है आधार कार्ड। आधार कार्ड में आपका नाम, आपकी फोटो, आपका एड्रेस और आपकी डेट ऑफ बर्थ, ये तीनों चीजें होती हैं, तो इसको आप यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, आपका यहाँ पर राशन कार्ड हो सकता है, आपका वोटर आईडी कार्ड हो सकता है, आपके बैंक की पासबुक हो सकती है। इसके अलावा आपकी कोई स्कूल मार्कशीट है जैसे टेंथ या ट्वेल्थ क्लास की, वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। इसके अलावा कोई इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ पर हो सकता है। इसके अलावा पोस्ट ऑफिस की आपकी पासबुक हो सकती है जिसमें आपकी फोटो लगी हो। इन सारे Documents को आप वहां पर यूज कर सकते हैं नया PAN Card बनवाने के लिए। दूसरा यहाँ पर बात आती है age limit की, कि क्या वो age limit रहती है जब एक हम नया PAN Card बनवा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि जब हम 18 साल के हो जाते हैं तभी हम PAN Card बनवा सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। भारत का जो इनकम टैक्स एक्ट है उसके अंदर सेक्शन 160 है, उसमें लिखा है कि जो नया PAN Card बनवाने की age limit कुछ भी नहीं है, यानी कि किसी भी उम्र में आप एक नया PAN Card बनवा सकते हैं। फिर आप क्यों ना एक माइनर हो, यानी कि आपकी जो उम्र है वो 18 साल से कम है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप अपना PAN Card यहाँ पर बनवा सकते हैं। इसकी कोई भी age limit डिसाइडेड नहीं है। अब दोस्तों बात आती है कि फीस कितनी लगती है अगर एक नया PAN Card हम बनवाते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आप एक नया PAN Card बनवाएंगे तो इसकी जो फीस जो गवर्नमेंट को जाती है वो सौ रुपए से लेके एक सौ दस रुपए के बीच में रहती है। बाकी अगर आप किसी साइबर कैफे से बनवाते हैं तो वो अपनी फीस इसमें ऐड करेगा, फिर चाहे वो पचास रुपए ले या फिर सौ रुपए ले, ये मैक्सिमम सौ से दो सौ रुपए के अंदर आपका साइबर कैफे पर भी आसानी से बन जाता है।
और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस PAN Card के नए एप्लीकेशन को आप यहाँ पर ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीकों से सबमिट कर सकते हैं। यानी कि ऑफलाइन में बात करें तो physically documents income tax department को डिपार्टमेंट को भेजे जाते हैं और ऑनलाइन के अंदर एनएसडीएल की जो वेबसाइट है वहां पर ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप किया जाता है, जिसके जरिए आपका नया PAN Card बनवाया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं कितना टाइम यहाँ पर लगता है एक नए PAN Card को घर तक आने में, इसमें कितना समय लगता है। तो दोस्तों ये डिपेंड करता है कि आप कहाँ पर रहते हैं। वैसे सरकार की तरफ से जो जानकारी है उसके तहत 15 दिन के अंदर आपके घर तक ये PAN Card पहुंच जाता है। लेकिन अगर आप किसी मेट्रो सिटी में रहते हैं, जैसे आप दिल्ली में रहते हैं, मुंबई में रहते हैं, गुड़गांव में रहते हैं, नोएडा में रहते हैं, तो आपका जो PAN Card है वो इसी टाइम पीरियड के अंदर आपको मिल जाता है। लेकिन जब बात आती है कि आप किसी दूर दराज के इलाके में रहते हैं, किसी गांव में रहते हैं, तो वहां पर ये टाइम थोड़ा बढ़ जाता है। वहां पर 20 से 25 दिन के अंदर ये आपका जो नया PAN Card है आपके घर तक बाई पोस्ट पहुंचा दिया जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कि क्या हम कोई मल्टीपल पैन कार्ड्स को यूज कर सकते हैं, यानी एक से ज्यादा PAN Card कोई व्यक्ति रख सकता है? तो इसका जवाब है नहीं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप एक से ज्यादा पैन कार्ड्स को यूज करते हुए पाए जाते हैं तो इसके लिए आपको दस हजार रुपए तक का जुर्माना और आपको यहाँ पर सजा भी हो सकती है। इसके अलावा बात आती है क्या कोई फॉरेनर हमारे देश में आकर अपना PAN Card बनवा सकता है? तो इसका जवाब है हाँ। <clears throat> दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब आप एक नया PAN Card अप्लाई करते हैं तो वहां पर दो फॉर्म्स होते हैं। पहला होता है फॉर्म 49 ए और दूसरा होता है फॉर्म 49 डबल ए। तो जो फॉर्म 49 ए है वो इंडियन रेसिडेंट्स के लिए होता है जो भारतीय हैं, और जो फॉर्म 49 डबल ए है वो फॉरेनर्स के लिए होता है। जो भी लोग विदेश से आकर भारत में रहते हैं, वहां पर नौकरी करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, तो वो भी लोग फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन्स करते हैं, पैसे का लेन देन करते हैं, तो उनके लिए भी PAN Card जरूरी होता है। और ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।